हेलो स्टूडेंट्स, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कलर चेंजिंग टेक्स्ट इफेक्ट को। इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट मेनू में जाएंगे, यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे न्यू सिंबल। जैसे हम न्यू सिंबल को सिलेक्ट करते हैं तो हमारे पास न्यू सिंबल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। यहाँ से हम करेंगे, इसको रीनेम कर देते हैं, फॉर एग्जांपल चेंज कलर, और यहाँ से हम इसका टाइप सिलेक्ट करेंगे ग्राफिक्स। जैसे हम ग्राफिक्स को सिलेक्ट करेंगे हम ओके प्रेस करेंगे। अब हम ग्राफिक्स के मोड में यहाँ पर आ चुके हैं। जैसे हम यहाँ पे ग्राफिक्स के मोड में आए हुए हैं, अब हम क्या करेंगे, टूल बॉक्स में से टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर टाइप करते हैं कलर चेंजिंग टेक्स्ट। जैसे हमने ये टाइप किया, अब अगर आप इस जैसे हमने ये टाइप करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको सीन वन पे आएंगे। सीन वन पे आने के बाद हम अपने वर्क स्टेज पे आ जाएंगे। यहाँ से अब हम क्या करेंगे, लाइब्रेरी को ओपन करेंगे और यहाँ से जो हमारा चेंज कलर था इसको क्लिक करके ड्रैग करके हम यहाँ पे ले आते हैं। जैसे ही हम इसको क्लिक और ड्रैग कर लेते हैं, अब हम इसको करेंगे F6। जैसे हम इसको F6 कर लेते हैं, यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं अपना 15 फ्रेम और फिर हम यहाँ से F6 फिर अगेन करते हैं। हम इसको टेक्स्ट को सिलेक्ट करके टेक्स्ट टूल में जाएंगे और यहाँ से सब सिलेक्शन में जाके हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमने इसको सिलेक्ट किया, अब हम करेंगे इसको 15 से लेके 30 तक के फ्रेम तक। 15 से लेके हम इसके 30 तक आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से F6 करेंगे अगेन। F6 करने के बाद हम आएंगे फ्रेम 15 पे। जैसे हम फ्रेम 15 पे आते हैं, हम करेंगे टेक्स्ट को सिलेक्ट। यहाँ से हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद एक बार हम इसको कलर्स में जाते हैं। कलर्स में जाने के बाद अब हम यहाँ से इसके कलर्स को चेंज करते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसका कलर दे देते हैं ट्विन कलर।
ट्विन कलर देने के बाद यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास है आर जी बी, यहाँ पे हम इसके कलर को कर देते हैं जीरो और यहाँ पे हम इसके कलर को करते हैं 255 ही रहने देते हैं और यहाँ से हम इसके कलर को कर देते हैं जीरो ब्लू को। जैसे हम ये चेंज कर देते हैं उसके बाद हम आएंगे थर्टीएथ फ्रेम पे, जो हमारा 15 तक जो था। इसके बाद हम आएंगे 15 से थर्टीएथ फ्रेम पे। जैसे हम 15 से थर्टीएथ फ्रेम पे आएंगे यहाँ पर भी हमें ये चेंजेस मिल जाएगा। मिलने के बाद अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल एंटर करेंगे तो हम देख रहे हैं कि हमें यहाँ पर जो हम, जैसे हमने टेक्स्ट को चेंज किया था, कलर टेक्स्ट चेंज किया था, वो हमें यहाँ पर अब शो हो रहा है। तो इस तरीके से इसको अब हम क्लोज करते हैं। तो इस तरीके से हम अपने AdobeFlash में कलर चेंज टेक्स्ट इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं। Thank you.